मैं डॉक्टर संगीता कुमारी, guest assistant professor, Hindi विभाग, जमुनीलाल महाविद्यालय, हाजीपुर, वैशाली। आज मैं BA part one MIL के विषय में चर्चा करूंगी। आज का शीर्षक है कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता। कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता। तो आइए सबसे पहले कवि परिचय महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में जानेंगे। उन्हीं का ये कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता में क्या जताए हैं, पहले उनके बारे में जान लें। तो आइए कवि परिचय में महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में बताऊंगी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी के कृतित्व से अधिक महिमामय उनका व्यक्तित्व था। वे आधुनिक युग के युग प्रवर्तक और लेखक आचार्य के रूप में मान्य हैं। इन्हें हिंदी गद्य साहित्य के युग विधायक भी कहा जाता है। उनका जन्म 15 मई अठारह ईस्वी में उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले के दौलतपुर गांव में हुआ था। वे हिंदी के महान साहित्यकार, पत्रकार एवं युग प्रवर्तक थे। उन्होंने हिंदी साहित्य के अविस्मरणीय सेवा की और युग की साहित्यिक और सांस्कृतिक चेतना को दिशा और दृष्टि प्रदान की है। उनके इस अतुलनीय योगदान के कारण आधुनिक हिंदी साहित्य का दूसरा युग द्विवेदी युग के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों, आपने देखा कि द्विवेदी युग क्यों कहते हैं, तो द्विवेदी युग उन्हीं के नाम से जो है वो जाना जाता है। कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता एक विचारात्मक और विचारोत्तेजक गहन गंभीर निबंध है। ये जो है कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता, ये जो है एक गंभीर निबंध है। मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण इस निबंध पर नारी विषयक विश्वासों और विचारों की अभिव्यक्ति दी है। उनकी दृष्टि में नारी न पालतू दासी है, न देवी, न साधारण रमणी। वह पुरुष के समान ही मानवीय है, जो दुरूह चिंताओं का भार वहन करने में सक्षम है। द्विवेदी जी की धारणा है कि कवि स्वभावतः उच्च श्रृंखल होते हैं। अपनी इस प्रवृत्ति के कारण ही वे कभी राई को पर्वत मान लेते और कभी मेघालय की ओर, हिमालय की ओर देख ध्यान भी नहीं देते।
यानी अपनी इस प्रवृत्ति के कारण ही वे कभी राई को पर्वत मान लेते हैं और कभी हिमालय की ओर देखते भी नहीं, ध्यान भी नहीं देते। आदि कवि वाल्मीकि भी इस उच्च श्रृंखला से विमुक्त नहीं है। यह सर्वसाधारण कवियों में देखी ही जाती है, लेकिन बड़े कवियों को देखकर क्षोभ होता है। उर्मिला के प्रति उपेक्षा की भावना वाल्मीकि में है, यह शोभनीय नहीं है। लेखक को आदि कवि की इस उपेक्षा से काफी दुख है। आदि कवि वाल्मीकि का हृदय निषाद द्वारा क्रौंच पक्षी के एक जोड़े में से एक पक्षी की हत्या करते देख दयाद्रवित एवं करुणानुद्र हो गया और वेदना विह्वल होकर उनके मुख से माँ विषाद की सरस्वती सहसा ही निःसृत हो उठी। लेकिन रामायण की रचना करते समय नवपरिणीता दुखनी उर्मिला को वे भूल गए थे। इस नवपरिणीता के वियोग से दग्ध हृदय की आह की अपेक्षा आदि कवि ने किस आधार पर की है, इसे द्विवेदी जी समझ नहीं पाते। एक ओर क्रौंच के प्रकरण से उनका मन वेदना में डूब जाता है और दूसरी ओर दुख के सागर में संतरण करने वाली उर्मिला की वे उपेक्षा कर देते हैं। सोचनीय बात है। लक्ष्मण ने भ्रातृ स्नेह के कारण बड़े भाई का साथ दिया। उन्होंने राजपाट छोड़कर अपनी शरीर रामचंद्र को अर्पण किया। यह बहुत बड़ी बात थी, पर उर्मिला ने इससे भी बढ़कर आत्मोत्सर्ग किया है। कवियों की उर्मिला विषयक इस उदासीनता को स्पष्ट करते हुए लेखक कहता है कि वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण में उर्मिला के दर्शन प्रथमतः जनकपुर में सीता, मांडवी और श्रुतिकीर्ति के साथ होते हैं। सीता की बात को जाने दीजिए, उनके राम के उज्जवल गाथा चरित्र को उजागर करने के उद्देश्य से ही तो रामायण की रचना हुई है। राम और सीता के अलौकिक रूपों को स्थापित करना ही कवि का ललाम लक्ष्य है। अगर मांडवी और श्रुतिकीर्ति की अपेक्षा की है तो कोई विशेषता नहीं, क्योंकि आग से भी अधिक संताप पैदा करने वाला पति वियोग उनको हुआ ही नहीं। वे कभी भी अपने पतियों से क्षण मात्र के लिए वियुक्त नहीं हुई।
लेकिन बाल वियोगिनी देवी उर्मिला का चरित्र तो सर्वथा निष्काम, निर्दोष एवं ज्ञेय आलेख्य होने पर भी वाल्मीकि ने उनके साथ अन्याय किया है। पति प्रेम और पति पूजा की शिक्षा सीता देवी को जहाँ मिली थी, वहीं उर्मिला को भी मिली। सीता देवी की सम्मति थी कि जह लगी नाथ नेह अरुनाते, पिए बिनु तेह तिर नहु ते ताते। यानी जो शिक्षा सीता को मिली थी, जिस परिवार में वो पली बली, उर्मिला को भी वही शिक्षा मिली, वो भी वहीं पली बड़ी हुई। लेकिन वो भी जानती थी कि जह लगी नाथ नेह अरुणाते, पिए बिनु ते तिर नहु ते ताते। उर्मिला कहती है कि उर्मिला क्या क्या यह भावना न थी? जरूर थी। उर्मिला की भी भावना यह थी। दोनों एक ही घर की थी। उर्मिला भी पति परायणता के मर्म को अच्छी तरह जानती थी, लेकिन वह जानबूझकर लक्ष्मण के साथ वन जाने का हठ नहीं करती है। वो वन जाने के लिए जिद नहीं करती है। वह अच्छी तरह जानती थी कि मेरे जाने पर लक्ष्मण अपने अग्रज भाई श्री राम की सेवा अच्छी तरह नहीं कर सकते। यही सोचकर वह लक्ष्मण के साथ वन जाने का प्रस्ताव नहीं रखती है। कितनी पवित्र भावना थी उनके मन में, उनमें कितना त्याग था, यह उनके परमोज्ज्वल चरित्र का एक महत्व संदर्भ है। सब कुछ जानते हुए भी उन्होंने त्याग की थी, लेकिन इस त्याग का वर्णन किसी ने नहीं किया। रामचरितमानस की रचना करने वाले महाकवि तुलसीदास ने भी उर्मिला के साथ न्याय नहीं किया है। वाल्मीकि को ही अपने काव्य का आधार मानना उनके लिए अपेक्षित नहीं था। तुलसीदास जी चाहते तो उर्मिला के इस महान चरित्र का चित्रण कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। दीप शिखा सी निष्काम जलने वाली उर्मिला के संदर्भ में भवभूति ने कुछ प्रकाश डाला है। चित्रफलक पर उर्मिला को देखकर सीता लक्ष्मण से पूछती है, यानी सीता अपने देवर लक्ष्मण से पूछती है, इयं मम परा का, अर्थात लक्ष्मण यह कौन है?
इस प्रकार देवर से पूछना कौतुक से खाली नहीं, इनमें सरसता है। लक्ष्मण उस बात को समझ गए। वे कुछ व्यथित होकर मन ही मन कहने लगे, उर्मिला को सीता देवी पूछ रही है। उन्होंने सीता प्रश्नों का उत्तर दिए बिना ही उर्मिला के चित्र पर हाथ रख दिया और ढक दिया। उनके हाथ से वह ढका गया। कैसी खेद की बात है कि उर्मिला का उज्जवल चरित्र कवियों द्वारा आज तक उसी तरह ढकता आया है। लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इस संबंध की प्रेरणा गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर का निबंध काव्येर आपसिकता है। हिंदी में द्विवेदी जी ने प्रेरणा पाकर मैथिली शरण गुप्त के साकेत में उर्मिला के चरित्र को केंद्रीय महत्व दिया है। उसके बाद बालकृष्ण शर्मा नवीन ने उर्मिला नामक महाकाव्य की रचना की है। अवधेश्वर अरुण ने अपनी बज्जिका रामायण में उर्मिला और लक्ष्मण को मिलन कराकर उनकी भावनाओं की वाणी दी है। सब मिलाकर अब नहीं कहा जा सकता है कि उर्मिला के चरित्र उदासीन है। धन्यवाद।